नमस्ते दोस्तों, 7th Sense के इस यूट्यूब चैनल में मैं विकास Bopinwar आप सभी ट्रेडर्स लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो से हमने नया सीरीज स्टार्ट करना है Trader Quiz, और ये इस सीरीज का फर्स्ट पार्ट होगा दोस्तों। तो इसके जरिए हमने जो नॉलेज लिया है उसको यहाँ पे जज किया जाएगा ताकि आप प्रैक्टिकली आपका आत्मविश्वास बढ़ जाए और यहाँ पे फंडामेंटल एनालिसिस भी आपका एक अच्छा हो जाएगा। यहाँ पे फंडामेंटल एनालिसिस के लिए आपका एटीट्यूड को डेवलप किया जाएगा दोस्तों। तो चलिए आइए आज के इस शानदार सेशन को स्टार्ट कर देते हैं 7th Sense YouTube channel के साथ में। दोस्तों, जब मार्केट में शेयर का दाम बढ़ने लगे, प्राइस बढ़ने लगे, तो इसका मतलब क्या होता है बताइए? डिमांड बढ़ेगा कि डिक्रीज होगा? क्या होगा, बढ़ेगा कि उतरेगा? डिमांड क्या होगा? यहाँ पे दाम बढ़ रहे, एक ही न्यूज है, यहाँ पे शेयर के दाम बढ़ रहे, तो यहाँ पे क्या हुआ, डिमांड बढ़ा कि कम हुआ? तो यहाँ पे उस चीज का डिमांड बढ़ा है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट चीज बताइए, सप्लाई बढ़ा कि कम हुआ? यहाँ पे दाम बढ़ रहे हैं मतलब क्या है, डिमांड बढ़ा है और सप्लाई जो हो रहा है वो कम हो रहा है, है ना, इसके लिए तो दाम बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे जो दाम बढ़ रहे हैं उसकी वजह कौन है? इसका वॉल्यूम बढ़ाने का वजह किसका है, बायर्स का है कि सेलर्स का है? तो देखिए, जब वॉल्यूम की बात आती है तो दोनों ट्रांजैक्शन होते हैं, कोई तो बाय करता है कोई तो सेल करता है, लेकिन दाम बढ़ रहे हैं, इसका मतलब जो है यहाँ पे बायर स्ट्रांग है, पहले बाय किया जा रहा है, उसके अगेंस्ट में ऑटो सेल हो रहा है दोस्तों, ठीक है। अब ऐसे केस में आप क्या करोगे, बाय करोगे कि सेल करोगे? तो यहाँ पे आप जो करोगे दोस्तों वो बाय करना है, ना कि सेल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे शेयर प्राइस जो है उसके दाम घट रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं दोस्तों, तो इस पे आपने सवालों के जवाब देना है। ऐसी केस क्यों हुई है, डिमांड बढ़ा है कि कम हुआ है? प्राइस डिक्रीज हो रहा है मतलब उसकी मांग जो है वो क्या हो रही है, कम हो रही है दोस्तों, इसलिए उसके दाम घट रहे हैं, है ना। अब मार्केट में टमाटर के भाव कब घटेंगे? जब उसकी मांग कम हो जाएगी तो उसके दाम अपने आप घट जाएंगे। सप्लाई क्या होगा, यहाँ पे दाम घट रहे हैं, सप्लाई क्या है, बढ़ रहा है कि डिक्रीज हो रहा है? तो शेयर के दाम जब घट रहे होते हैं दोस्तों तो उसका सप्लाई जो होता है ना वो बढ़ जाता है, बहुत ज्यादा सप्लाई है, डिमांड से भी ज्यादा सप्लाई होगा तो उसके दाम घट जाएंगे, ठीक है। अब बताइए किसकी वजह से यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ेगा, ये दाम घट रहे हैं उसको जिम्मेदार कौन रहेगा, सेलर्स की बायर्स? वॉल्यूम यहाँ पे क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो सेल लोग, सेल करने वाले लोगों का यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ रहा है, उसके अगेंस्ट में ऑटो बाय हो रहा है दोस्तों। वॉल्यूम के लिए तो दोनों चीजें लगेगी, बाय भी किया जाएगा, अगेंस्ट में सेल होगा, लेकिन पहले सेल होगा उसके अगेंस्ट में बाय होगा। तो ऐसी सिचुएशन में आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, बाय करोगे कि सेल करोगे? तो आपने जो करना है वो सेल करना है, ना कि बाय करना है दोस्तों, ठीक है।
तो ऐसी चीजें समझने से हमें फंडामेंटल एनालिसिस जो है वो भी साथ-साथ में समझना होता है दोस्तों मार्केट में समझने लेके समझने के लिए। तो देखिए मार्केट में न्यूज आया है कि लोग इलेक्ट्रिक गाड़ियों को पसंद कर रहे हैं, तो गाड़ियों को पसंद किया जा रहा है इलेक्ट्रिक गाड़ियों को। तो ऐसे न्यूज से हम क्या प्रिडिक्शन निकाल सकते हैं कि इलेक्ट्रिक बाइक्स कार्स के शेयर्स प्राइस का दाम क्या होगा, बढ़ेगा, क्योंकि लोग इसको क्या कर रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, यानी इसकी खरीदारी बढ़ेगी, लोग इसको बाय करेंगे, इसका डिमांड क्या होगा, बढ़ेगा, लोग इसको मांग रहे हैं तो डिमांड क्या होगा इसका, बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगा, सब लोग मांगेंगे तो सप्लाई क्या हो जाएगा इसका, कम हो जाएगा। तो यहाँ हमें नहीं क्या करना है, इसको बाय करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको समझ में आनी चाहिए, जिसकी वजह से जो वॉल्यूम बढ़ेगा वो बायर्स लोगों की वजह से बढ़ेगा। अब इसके सामने और एक न्यूज अगर आ गई, क्या आ गई कि आने वाले दिनों में इलेक्ट्रिसिटी हो जाएगी महंगी। अब इलेक्ट्रिसिटी महंगी हो जाएगी तो हमारा तर्क क्या निकलेगा, क्या अनुमान निकालोगे कि अब इलेक्ट्रिसिटी महंगी हो जाएगी तो इलेक्ट्रिक बाइक कार्स को जो इलेक्ट्रिसिटी लग, लग रही है वो महंगी हो जाएगी, उससे अच्छा तो मैं पेट्रोल वाली गाड़ी चला लूं। तो इसकी वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रिक बाइक कार्स के शेयर्स के प्राइस क्या हो जाएंगे, गिर जाएंगे, क्योंकि इसको लगने वाला जो ईंधन है वो महंगा हो रहा है ना। गाड़ी तो ला लूं मैं, लेकिन इसके अंदर जो ईंधन डालना है वो क्या है, महंगा है, तो कोई ये गाड़ी क्यों लेगा, तो इसका दाम क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। मतलब क्या होगा, सप्लाई बहुत ज्यादा होगा और इसके सामने जो लोगों की मांग जो है, डिमांड जो है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, है ना। तो जिसकी वजह से सेलर्स का वॉल्यूम बढ़ जाएगा, तो हम क्या करेंगे, सेल करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से हमें मार्केट में आने वाली न्यूज का पृथक्करण करके उसका तर्क वितर्क निकालना होता है और उसी के जैसे हमें पोजीशन लेनी होती है दोस्तों, ठीक है। तो ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहेंगे दोस्तों यहाँ पे, और ये सीरीज अगर आपको अच्छी लगी होगी तो वो आपने कमेंट बॉक्स में जरूर कर देना है दोस्तों। और हमारी एज यूजुअल जो मेंबरशिप है टेलीग्राम की प्रीमियम मेंबरशिप, उसको ज्वाइन करने के लिए पूरा डिटेल्स नीचे दिया हुआ है। Zerodha से अपना डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट बनाना है, उसका भी लिंक नीचे दिया हुआ है दोस्तों। तो ये सारी चीजें आप करें और ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसे भी प्यार दे, कमेंट करें, आपकी कमेंट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सीरीज को आगे कंटिन्यू करना है नहीं करना है वो बातें भी समझ में आती है, और आपके प्यार से मुझे बड़ा खुशी आनंद मिलता है, और उसी बढ़ते आनंद खुशी के साथ में मैं यहाँ नए नए वीडियोस लेकर के आता हूँ दोस्तों। और नए ट्रेडर्स लोगों से दरखास्त है, दिल से गुजारिश है दोस्तों, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, उसके बाद आने वाले बेल आइकन को जरूर क्लिक करिएगा दोस्तों। इस बेल आइकन को क्लिक करने से होता यह है कि जब भी हमारा वीडियो आता है आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन मैसेज आता है, जिसकी वजह से आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होता है और आप यूं ही ट्रेडिंग की दुनिया में कदम दर कदम हमारे साथ आगे बढ़ते हो। और हमारा आपसे वायदा है कि आपको एक बेहतरीन ट्रेडर बना के छोड़ेंगे। तो फिर मिलते हैं एक और खास शानदार बेहतरीन वीडियो के साथ में, तब तक के लिए थैंक यू।